जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। आज हमारा पार्ट एट है HP-Police_Daily_GK का। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे more than fifteen most important question जो कि एचपी पुलिस एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए रहेंगे। इस वीडियो में हिमाचल जीके, इंडिया जीके और साथ में जनरल साइंस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स स्टार्ट हो चुका है जो कि रहेगा एक साल के लिए और कवर करवाएगा आपके आने वाले सभी स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जामों को। आप अपनी तैयारी इसमें बिल्कुल बेसिक के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें आपको मिलेंगी online test series, special notes और बुक्स। सो जल्दी से जल्दी हंड्रेड परसेंट श्योर सक्सेस के लिए आप अपना बेसिक फाउंडेशन का कोर्स स्टार्ट कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। सो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा और जनरल साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट। बेहोश करने के लिए उपयोग होने वाली क्लोरोफॉर्म का सूत्र क्या है? What is the formula of chloroform use used for unconscious. तो बेहोश करने के लिए जो हम क्लोरोफॉर्म का यूज़ करते हैं उसका फॉर्मूला क्या है? उसका फॉर्मूला है C H C L three. Important question रहेगा। C H C L three जो है ये है हमारा क्लोरोफॉर्म का फॉर्मूला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काली मौत किस बीमारी से संबंधित है? तो किस डिजीज़ को जो है वो ब्लैक डेथ के नाम से भी बोला जाता है या फिर ब्लैक डेथ रिलेटेड है? तो ये जो है ये हमारी रिलेटेड है प्लेग से। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि प्लेग बीमारी जो है वो कब पूरे भारतवर्ष में फैली थी। नेक्स्ट वन है, हिमाचल प्रदेश राज्य पोल्यूशन नियंत्रण बोर्ड का गठन कब किया गया? तो Himachal Pradesh state pollution centre control का जो फॉर्मेशन हुई थी कब उसको बनाया गया था? तो ये बनाया गया था नाइनटीन सेवेंटी फोर में। नाइनटीन सेवेंटी फोर में इसका गठन हुआ था और इसके अगर हेड ऑफिस की बात करें तो ये हमारा स्थित है शिमला में। नेक्स्ट वन है, वीरभद्र सिंह हिमाचल प्रदेश के कितनी बार के मुख्यमंत्री रह चुके हैं? तो वीरभद्र सिंह जो हैं हिमाचल के लगातार छः बार जो हैं ये हिमाचल के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। और यहाँ से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और बनता है, शिमला से ये बिलोंग करते हैं और इनके जो बेटे हैं विक्रम आदित्य वो सबसे युवा विधायक हैं पूरे हिमाचल प्रदेश में। तो सबसे अगर युवा विधायक की बात करूं तो वो हैं विक्रमादित्य जो कि हैं वीरभद्र सिंह जी के बेटे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश की शीतकालीन राजधानी कहाँ पर स्थित है? Where is the winter capital of Himachal Pradesh is located? तो विंटर कैपिटल जो है शीतकालीन राजधानी ये बोला जाता है धर्मशाला में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए बनता है। और सबसे ठंडा स्थान या फिर सबसे ज़्यादा बारिश की बात करें तो ये हमारे होती है धर्मशाला में।
धर्मशाला में है मैक्लोडगंज, जिसको लिटिल लहासा के नाम से भी जाना जाता है। और धर्मशाला में दलाई लामा जी रहते हैं, जिनका कि पूरा नाम है तेंजिन ग्यात्सो, और उनको 1989 में जो है वो नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। शांति के लिए उनको जो है वो नोबेल पुरस्कार दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश की सबसे लंबी सुरंग कौन सी है? तो सबसे लंबी सुरंग हिमाचल की बात करें तो वो है हमारी रोहतांग सुरंग, जो कि अभी हाल ही में ओपन की गई है। 9.02 किलोमीटर जो है वो इसकी टोटल लंबाई है। नेक्स्ट वन है, हमीरपुर हिमाचल प्रदेश का कितने प्रतिशत भाग है? What percentage of Hamirpur Himachal Pradesh is? तो अगर मैं टोटल हिमाचल की बात करूं तो उसमें जो हमीरपुर की परसेंटेज है वो है हमारी 2.01 परसेंटेज, और ये जो परसेंटेज है ये है टोटल एरिया के हिसाब से, मतलब इसमें पॉपुलेशन का कोई रोल नहीं है, अनदर थिंग्स की बात करें तो उसका कोई रोल नहीं है। तो इसमें ये जो परसेंटेज है ये दी गई है सिर्फ और सिर्फ एरिया से। हमीरपुर अगर मैं बात करूं तो हमीर, हमीरपुर में कुछ इंपॉर्टेंट हमारे हमीरपुर में कुछ हमारे इंपॉर्टेंट ऑफिस हैं, जैसे कि एच पी एस एस सी हमारा हमीरपुर में है, एच पी टी यू जो कि है हमारा हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी, ये भी हमारा हमीरपुर में है। उसके बाद अगर मैं बात करूं हमीरपुर की तो हमीरपुर में एक और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है जो कि है हमारा रेडियो स्टेशन। तो रेडियो स्टेशन भी हमारा हमीरपुर का काफ़ी फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, चंबा शहर किस नदी के किनारे बसा है? The city of Chamba is situated on the bank of which river? The Chamba शहर जो है ये हमारा बसा है रावी नदी के किनारे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, राजस्व प्रशिक्षण संस्थान हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो रेवेन्यू ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट जो है हिमाचल प्रदेश का, ये कहाँ पर स्थित है? तो ये पूरे हिमाचल प्रदेश की बात करूं तो ये हमारा स्थित है डिस्ट्रिक्ट मंडी में, और मंडी में कहाँ पे? तो मंडी में है ये हमारा जोगिंदर नगर में। इंपॉर्टेंट है। मंडी से आपको एक और चीज़ याद रखनी है, मंडी को छोटी काशी के नाम से भी पूरे हिमाचल में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाणगंगा नदी किस पर्वत श्रृंखला में बहती है? तो Banganga river flow in the which mountain range? कौन सी रेंज में ये बहती है? तो ये बहती है धौलाधार पर्वत श्रृंखला में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और आपको कमेंट बॉक्स में धौलाधार पर्वत का पुराना नाम बताना है। मैंने पिछली वीडियो में काफ़ी बार रिपीट किया है ये क्वेश्चन। और बाणगंगा नदी की बात करें तो ये डिस्ट्रिक्ट Kangra में मेनली बहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश वन निगम की स्थापना कब हुई? तो when Himachal Pradesh forest corporation was establish. तो हिमाचल प्रदेश फॉरेस्ट कॉरपोरेशन कब बनाया गया? ये बनाया गया था 25 मार्च 1974 को। तो 25 मार्च 1974 को हिमाचल प्रदेश वन निगम की स्थापना की गई थी। आपको एक और यहाँ से बात नोट करनी है कि हमारे वन मंत्री कौन हैं, वो आपको कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है कि फॉरेस्ट मिनिस्टर कौन है पूरे हिमाचल प्रदेश के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुंदरनगर का पुराना नाम क्या था? What was the old name of Sundernagar? तो सुंदरनगर जो है ये हमारा पड़ता है डिस्ट्रिक्ट मंडी में, और इसके पुराने नाम की बात करूँ तो इसका पुराना नाम है बनेड़। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एच पी जी के का, जो कि हिमाचल एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट वन है, नाहन शहर की स्थापना किसने की? Who founded the city of Nahan? Nahan शहर की स्थापना किसने की है? ये की है करम प्रकाश जी के द्वारा। फाउंडेशन से रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, मोस्टली एच पी एस एस सी आपके फाउंडेशन से क्वेश्चन पूछता ही पूछता है। तो इसके लिए मैं आपको एक छोटी सी ट्रिक बता देता हूँ। तो नहान, नहान का मतलब हो गया यहाँ से नहाना। अगर आप डेली नहाते हैं तो आपको क्या मिलेगा? आपको कर्म मिलेगा। कर्म होगा तभी आप जो हैं वो प्रकाश में दिखेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। तो नाहन की स्थापना की थी करम प्रकाश जी ने। एक और मैं आपके लिए यहाँ पे बताता हूँ क्वेश्चन, जो मैं आपके लिए ट्रिक बता रहा हूँ वो काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए रहेगी, क्योंकि फाउंडेशन हमें हमेशा भूल जाते हैं। मैं आपको एक और यहाँ से इंपॉर्टेंट बता देता हूँ, जैसे कि फॉर एग्जांपल मंडी की बात करें तो मंडी की स्थापना किसने की थी? तो मंडी की स्थापना की थी अजवर सेन ने। मंडी की स्थापना की थी अजवर सेन ने। तो मंडी से हो जाएगा मणि। मणि जो होती है वो हमारे किस में होती है? स्नेक्स में होती है, सांपों में होती है। तो अजवर से हो जाएगा हमारा अजगर। तो मणि जो है वो किस में मिलती है? अजगर में मिलती है, मतलब वो एक सांप है। तो मणि से मंडी और जो हमारा अजगर है वहाँ से हो जाएगा अजवर। तो मंडी की स्थापना की थी अजवर सेन के द्वारा। ट्रिक आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। वैसे मैंने आपको नहान का बताया कि नहान से हो जाएगा नहाना। अगर आप डेली नहाते हैं तो आपको क्या मिलेगा? करम मिलेगा। तो करम प्रकाश इसका जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट वन है लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, अष्टाध्यायी किसके द्वारा लिखी गई थी? तो अष्टाध्यायी इज रिटन बाय एक फेमस बुक है और ये लिखी गई थी पाणिनि के द्वारा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए रहेगा हिमाचल एग्जाम के लिए। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। सो, आप हमें सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप का लिंक मिल जाएगा। डेली व्हाट्सएप पे PDF, study material, HP police notes, daily के डेली करंट अफेयर और साथ में जॉब अलर्ट प्रोवाइड करवाया जाता है। हमारा हिमाचल पुलिस का भी एडवांस बैच स्टार्ट हो चुका है जो कि रहेगा मिशन 2021 के लिए। सो आप हिमाचल पुलिस का एडवांस बैच स्टार्ट कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। सो जल्दी ही नई वीडियो के साथ मिलेंगे।
सो, आपने वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, शेयर करना है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।